तर दोस्तों मैं रिना आपके अपने चैनल लीना किचेन रस्पी हम लोग से स्वागत करती हूँ तो आज हम जानेंगे कि जो उत्पना एका देशी हैं चुकि कल है यानि 20 नौमबर 2022 को तो एका देशी व्रत के दोरान काफी लोग भलार करते हैं तो भलार में मुंफरली खा स करते हैं या नहीं खा सकते हैं और मुंफरली कैसे खानी है किस तरह से खानी है इस वीडियो में आपको दी जाएगी संपून जानकारी तो आज हम जानेंगे कि उपवास के दोरान काफी काफी लोग होते हैं जो मुंफरली के दाने और फलियों को सर्दियों के मौसम से ख्यार लगती है स्वाद का लेकिन व्रत उप्वास और त्योहारों में ड्राइफूर्स और नर्स के साथ साथ मुंफली के दानों का सिवन भी बहुत अधिक होता है मुंफली के दानों का पाउडर साबुदाने की खिचिडी की लज़त बढ़ाता है वही इन स्वादिष्ट बीजों को भून कर गजग, चिक्की, पटी और लड़ू और मीठे पक्वान तियार किये जाते हैं ये सबी मिठाईयां प्रैसाद में चड़ाने के अलावा व्रत या उप्वास के दोरान खाई भी जाती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि उप्वास के दोरान मुफली के सेवन से आपको क्या-क्या फायदे हो सकते हैं और आप व्रत के दोरान किस तरह की मुफली का आप प्रियोग कर सकते हैं उप्वास के दोरा एकदशी का काफी लोग उपाश रखते हैं, सबी लोग, जो लोग 12 महीने की एकदशी करती है, जो साल बर की एकदशी को जिसमें 24 एकदशियां मानी जाती है, उसमें उत्पन्मा एकदशी को सबसे ज़्यादा खास माना जाता है ये माक्षिस माज की क्रेशन पक्ष की एक अदर्शी तीथी को आती है तो इस साल ये 20 नौमबर 2022 को है यानि कि कल तो ब्रत और उपास के दोरा मुंख़ली के सेवन के पीछे सेहत से जुड़े कुछ कारण भी है दरहसल मुंख़ली हेल्थी फेड्स, कार्बो हैड्रेट और एक अच्छा food source है साथ ही नेचुरल होने के करण ये शाकारी डाइट में शामिल करने के लिहाज से भी एक आदर्श फूर्ड है मुंख़ली के सेवन से जो एक आदर्शी व्रत उपास नवरातर जैसे व्रत उपास के समय और और हेल्थ को कई तरह से लाप होचाता है लेकि आपको मुफली खाने कच्छी मुफली आप चिल के फिर इंप उसको प्रियोग में करें जो बाजर से लाएं मुफली आती है वो सही नहीं आती है क्रेप होजित करके उसके यूज़ बिलकुल ना करें बाजर का कोई भी प्रोडेक्ट या वह सही नहीं आता से अच्छ तो उन्हें कई बार कमजोरी महसूस होने रगती है और एका दशी का व्रत तो दश्मी तिथी से लेकर दवा दशी तक चलता है तो ऐसे में मुखली खाने से व्रत करने वाले व्यक्ति को एनरजी मिलती है मुखली में प्रोटीन की भी मात्रा अधिक होती है जिससे मुखली खाने से पेट भरताव अनरजी भी तुरंत मिलती है मिड बॉर्णिंग स्नेक या शाम को चाय के साथ उबली हुई बुनी हुई मुखली के दाने भी खा सकते हैं रात में भूजन से पहले आपको भूख नहीं लगेगी और पेट से जुड़ी हुई समस्य है जैसे पेट की ग्यास और बलॉटीन में बशने में भी मदद करेगी साथ ही साथ मुफली का प्रियोग काफी चीजों में किया जाता अगर आपको खून की कमी है तो मुफली आपको एनिमिया से भी बचाती है इसलिए आपको जैसे ब्रत उपास करते हैं काफी लोगों को बीमारिया भी होती है और काफी लोग मुझे कमेंट भी करते हैं जैसे जिनको भी ये प्रॉब्लम रहती है वो सेंदा नमक का यूज़ कर सकते हैं लेकिन जो व्रत की सही परिबाशा थी है उपवास की वो मैंने एक वीडियो में आपको सही धंग से बता रखा हैं तो मुंख़ली के नियमे सेवन से रक्त की कमी नहीं होती इसने शक्ती मिलती शरी का पोशण होता इसी तरह व्रत करने वाले लोगों को मुंख़ली खाने से उन्हें दिन भर की शक्ती मिलती भूकी भज़े से चक्कर आने या कमजोरी महसूस करने जैसी समझताय भी नहीं होती है कॉंसे प्रेशन की परेशानी जिनको उनको भी इन सब चीजों से जिनको प सबसे ज्यादा फाइदेमन होती है मुंख़ली इसकीन के लिए सबसे ज्यादा बैटर रहती है तो आप मुंख़ली को प्रियोग में ले सकते हैं काफी ज्यादा चीजों में जैसे उम्र के साथ अगर आपको काफी लोग जो रद महीला होती है जैसे जिनकी 40 से 50 अबाउट जिनकी एज होती है वो लोग मतलब जैसे आधात्मिक तोर से जूट जाती है तो एकादेशी के अब्राइद वो अवश्य करती है यह नेचुरली बाहत है काफी लोग काफी महीला है मतलब 20 से 30 अबाउट में नहीं करती लेकिन जो 30 से 50 के अबाउट में काफी महीला है एका मुंख्मली खाने से आपकी स्क्रीन पर बुड़ापे की निशान देर तक नहीं दिखाए देते साथ ही साथ यह हड्डियों को भी मजबूत करते हैं स्ट्रॉंग बॉंस के लिए आफशा केल्चियम और विटामिन का भी किया जाता है खासकर 35 स्वाज के बाद जब प्रोड़ा घालकाई तो आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया है कि मुवखली का आप एका देशी के बंड में किस सेवन कर सकते हैं और मुखली का प्रीओ कौन से वाली मुवखली का प्रीओ कर सकते कि काफी लोग होते हैं जो बजार से लाकर मुझफल एक वह बहुत चलती हमारे आप पर जो क्या बोलते हैं उसको वह भी खाते हैं तो लेकिन जो मैं आपको सही बताती हुआ बजा कि जितने भी प्रोड़क्त आते वह सही नहीं आते जिस तेल में आपके पकोड़ी बनाते उसी तेल में व्रत की नम्तिन अधिकते कहीं पर भी जाकर देखेंगे तो सही तरीके से कोई भी प्रोड़क्ट नहीं होता है तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी जो भी आप ब्रत या उक्वास खाते हैं उसके दोरान घर के सामानों का ही प्रियोग करें रूट वह सब्सक्राइब करें दोरान ओर अपकर करते हैं तो उनको आप जारू सब्सक्राइब करें करें थे किस्नौ